Goku new king of everything है। ये तो सच में एक सपने की तरह है। गोकू अपनी पावर को जरा सा इंक्रीज करता है। सब लोग उसकी फॉर्म के साथ मास्टर अल्ट्रा इंस्टिंक्ट को देखकर बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज़ हो जाते हैं। आखिर ये कैसी ताकत है? मेरा पूरा शरीर तो डर से काँप रहा है। कॉलीफिला ये सारी बातें गोकू के पावर के चलते कह रही थी। गोकू अपने चेहरे पर एक स्माइल लगकर कहता है, हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? गॉड्स, एंजल्स, कायोशिन और सारे के सारे वॉरियर्स, आप लोग चिंता ना करें, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा एक अच्छा किंग ऑफ़ एवरीथिंग बनने की, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी अपनी जॉब को अच्छी तरीके से निभाएँगे। इसके बाद ग्रैंड प्रीस्ट मीटिंग को खत्म करते हुए कहते हैं, आज के लिए बस इतना ही, अब आप सभी लोग अपने अपने यूनिवर्स में जा सकते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं कि हर कोई अपने अपने यूनिवर्स में चला जाता है, ये सोच के कि यूनिवर्स सेवन का एक वॉरियर अब हमारा न्यू किंग ऑफ़ एवरीथिंग है। और इसके बाद हम देखते हैं मीटिंग के बाद कुछ समय गुजर जाता है और गोकू यूनिवर्स इलेवन के जीरेन से मिलने जाता है। और वहाँ पर हम देखते हैं कि जीरेन और टप्पो अपने यूनिवर्स के एंजल के साथ ट्रेनिंग कर रहे थे, लेकिन वो लोग अपनी ट्रेनिंग को कर ही रहे थे, तभी हम देखते हैं कि एक अचानक से रोशनी आती है और वो लोग की ट्रेनिंग अचानक रुक जाती है और उस लाइट से जो व्यक्ति बाहर निकल कर आ रहा था वो काफ़ी जाना पहचाना था और वो अचानक जीन और टप्पो के सामने आ खड़ा होता है। और इसके बाद फिर हम देखते हैं कि वो कोई और नहीं बल्कि गोकू होता है। इसके बाद गोकू कहता है, हे जिरेन, टप्पो, तुम लोगों को दोबारा देखकर बहुत ही अच्छा लगा। गोकू को अचानक देखते हुए टप्पो अपने घुटनों में बैठ जाता है और कहता है, गोकू समा आप यहाँ? टोप्पो कैसा करता देखकर गोकू बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है। गोकू थोड़ा सा कंफ्यूज होकर कहता है, क्योंकि उसे अभी भी इन सब की आदत नहीं थी। शांत हो जाओ टोप्पो, तुम्हें ऐसा करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद मार्गरेटा बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ गोकू से पूछ।